नमस्कार, मैं Bhaskar bhardwaj आप सभी का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूँ। आपके लिए बहुत अच्छी खुशखबरी है, खासकर उनके लिए जो बच्चे बहुत दिनों से वेट कर रहे थे कि नीट पीजी का काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगा। तो बहुत जल्दी विद इन वन वीक अब ये स्टार्ट होने वाला है काउंसलिंग। और बहुत सारे बच्चों का मेल आया है मेरे पास और रिक्वेस्ट भी था बहुत सारे स्टूडेंट का कि अ, सर प्राइवेट कॉलेज की फ़ीस क्या होगी इस साल की, जो अच्छे कॉलेज हैं उनकी भी, स्टेट वाइज भी। तो मैं पहले ही बता देता हूँ आप सबको कि ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, क्योंकि हर स्टेट वाइज अगर मैं जाऊँ कॉलेज को लेकर तो बहुत सारे कॉलेज हो जाते हैं। तो पूरा वीडियो देखिए आप, आपको बिल्कुल बहुत ही एक अच्छा सा ये पता चल जाएगा कि हाँ किस कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं, हमारा रैंक के अकॉर्डिंग टू क्या चांसेस है और फीस कितनी देनी होगी कॉलेज बाय कॉलेज। और मैं आपको पहले बता देता हूँ कि मुझे कोई भी कॉलेज स्पॉन्सर नहीं किया है कि आप मेरे कॉलेज का नाम सबसे ऊपर रखें या नीचे रखें। मैं ये सारा जो भी लिस्ट है वो जो डीसीआई प्रोवाइड करती है या फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो आता है परफॉर्मा कि हाँ इस साल ये कॉलेज रैंक वन पर है, ये टू पर है, ये थ्री पर है, मैं अकॉर्डिंग टू उसके ही बात करूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट। तो सबसे पहले आते हैं कि जो टॉप टेन इंडिया में है, जो कि बहुत ज़्यादा फेमस हैं और अच्छे कॉलेजेस हैं, जिसमें आपकी रैंक नियरली वन थाउजेंड टू फिफ्टीन हंड्रेड के बीच में होनी चाहिए। मतलब याद मैं ऐसे कहूँ तो आपका रैंक फाइव हंड्रेड टू फिफ्टीन हंड्रेड, मतलब पहला मैं रेंज ले रहा हूँ एक हज़ार का, फाइव हंड्रेड तक को तो आपको किसी भी तरीके से कहीं ना कहीं गवर्नमेंट कॉलेज मिल ही जाता है, कोई ना कोई ब्रांच। अब मैं बात करूँ five hundred plus rank and less than fifteen hundred rank. तो जो सबसे पहला है, इसलिए मैं लिस्ट लेके बैठा हूँ कंप्लीट कि कहाँ कौन सा कहाँ पे है। आ, मणिपाल है, ठीक है, Manipal college of dental science, Manipal, Manipal university जो है मणिपाल में जो है, इसके दो कॉलेज हैं, एक बेंगलोर में है और एक मणिपाल में है। मैं मणिपाल वाले की बात कर रहा हूँ जो फर्स्ट रैंक पे आता है। अगर आप इसकी फीस स्ट्रक्चर पे जाएंगे तो ऑल्दो इनके अलग-अलग ब्रांच में अलग-अलग फीस स्ट्रक्चर है, और अगर आपका रैंक फिफ्टीन हंड्रेड, सिक्सटीन हंड्रेड, सेवनटीन हंड्रेड, सम टाइम ट्वेंटी टू हंड्रेड तक भी ये लिया है, ऐसा नहीं कि नहीं है। और ये सारा मैं विदाउट डोनेशन वाली बात कर रहा हूँ, मतलब जो इसकी कैटेगरी ए सीट है, मतलब on the basis of your performance. और यहाँ पे कैटेगरी बी सीट भी होती है, इसको मैनेजमेंट कोटा कहते हैं। That is the different thing, उसके लिए मैं नहीं बात करूंगा कि उसमें कुछ भी रैंक है, किस रैंक पे ले रहे हैं, उनका क्या होता है वो मुझे नहीं पता है। तो अगर आप मणिपाल में ले रहे हैं तो इसका जो मिनिमम फीस है वो ट्वेंटी एट लाख रुपीज़ है फॉर थ्री ईयर, और जो मैक्सिमम है वो है fifty two lakh rupees for one for three year. और कंप्लीट एमडीएस का जो पैकेज है थर्टी लाख आप कह सकते हैं, मिनिमम थर्टी लाख से स्टार्ट होती है और फिफ्टी टू लाख तक जाती है तीन साल का। यहाँ पर डिफरेंस इसलिए है क्योंकि इस कॉलेज में अलग-अलग ब्रांच की अलग-अलग फीस है। ओ एम डी आर का फीस इसका सिक्स लाख रुपीस है, तो सिक्स थ्री ज़ा एटीन। इसके अलावा आपके रहने का खर्च, खाने का खर्च और भी बहुत कुछ है इसमें, तो ट्वेंटी एट इनका इंक्लूडिंग है। और अगर आप ओ एस लेते हैं मैक्सिलोफेशियल सर्जरी, तो उसका ट्वेल्व लाख रुपीज़ हो जाता है इसका, twelve lakh something and taxes, hostel fee, ये सब करके फिफ्टी टू लाख हो जाता है। तो इन्होंने एक रेंज दे रखा है अपना कि मेरा यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, यहाँ पे खत्म हो रहा है। सेकेंड एक बहुत अच्छा कॉलेज के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं, क्रिश्चियन डेंटल कॉलेज लुधियाना, या आप सीएमसी लुधियाना के नाम से बहुत फेमस है। अब जो सीएमसी वेलोर सुनते हैं उसी का ये ब्रांच है सीएमसी लुधियाना। ये बहुत अच्छा कॉलेज है, इसकी फीस कम है क्योंकि ये फंडेड होता है, मतलब इन्हें फंड मिलती है गवर्नमेंट से, अलग अलग संस्था से, तो इनकी फीस थोड़ी कम है। ये अच्छा कॉलेज है। सेकेंड वन ऑफ द मतलब टॉप फाइव और प्राइवेट कॉलेज के नाम ले जाएंगे कभी भी डेंटिस्ट्री में तो इसका नाम पक्का उस टॉप फाइव में होगा। और इसकी जो फीस है वो बहुत कम है, मतलब कम का इन सेंस ये नहीं कि इसकी फीस दस हजार रुपये है, कम का सेंस ये है कि प्राइवेट कॉलेज के अकॉर्डिंग इसकी फीस बहुत कम है। इसकी फीस जो है वो है thirteen lakh to seventeen lakh, अलग अलग ब्रांच में यहाँ भी अलग अलग आपकी फीसेस होते हैं, बट इसके लिए आपको रैंक बहुत अच्छा लाना होगा। उसके बाद है आपका एस डी एम धारवा। ये कॉलेज मैं जब थर्ड ईयर में था तब से मैं सेकेंड ईयर थर्ड ईयर में इस कॉलेज को जानने लगा था, क्योंकि इन्होंने फोरेंसिक इनकी बहुत फेमस है। ये अपनी फेलोशिप करवाते हैं फोरेंसिक में, जो बहुत अच्छा है। मेरे कुछ सीनियर्स ने किया है, कुछ टीचर्स ने किया है, आप भी कर सकते हैं। इनका फेलोशिप प्रोग्राम होता है, सिक्स मंथ का होता है, आफ्टर बीडीएस और इंटर्नशिप में जब आप होंगे तब भी इसको फॉलो कर सकते हैं। तो उस पर किसी और दिन बात करेंगे। इसका सबसे अच्छा इंडिया में फोरेंसिक पे, तो यहाँ से भी आप कर सकते हैं। एस डी एम धारवा बहुत अच्छा कॉलेज है प्राइवेट में। इसकी फीस भी आपको जो रेंज करेगी वो twenty three to thirty seven के बीच में होगी। और ये मैं इसलिए रेंज बोल रहा हूँ कि प्राइवेट कॉलेजेस में ब्रांच के ऊपर डिपेंड करता है उसकी फीस। गवर्नमेंट कॉलेज में चाहे आप ओ एम डी आर लो या ओ एस लो, आपकी फीस सेम होगी, सेम कॉलेज की, बट प्राइवेट कॉलेज में ऐसा नहीं होता, वो डिपेंड करता है आप किस ब्रांच के बारे में, पर्टिकुलर किस ब्रांच के बारे में बात करना चाहते हैं। फिर आगे बढ़ते हैं तो फिर है Shri Chandra Ramchandra, Shri Ramchandra dental college and hospital Chennai. ये भी बहुत अच्छा कॉलेज है। यहाँ की ओएस बहुत अच्छी है, इसलिए अच्छी है यहाँ की ओएस क्योंकि इसका खुद का एक बहुत ही वेल सेटल्ड कॉलेज और एमबीबीएस कॉलेज है साथ में, जहां पर पीजी भी होती है। इसकी फीस जो है वो है thirty three lakh to forty six lakh rupees, depending on आप कौन सा ब्रांच ले रहे हैं। फिर आ जाता है Manipal college of dental science, ये बात कर रहा हूं मैंगलोर वाले की मैं। इसकी फीस थोड़ी कम हो जाती है, इसकी फीस होती है twenty six lakh to forty three lakh rupees, depending on the branch आप कौन सा ब्रांच ले रहे हैं। फिर आता है चेन्नई में ही S R M dental college Chennai, इसकी फीस है फोर्टी लाख रुपीज। फिर नेक्स्ट कॉलेज है बाबूजी डेंटल कॉलेज, ये भी कर्नाटका का कॉलेज है और यहाँ भी जो फीस है वो है twenty six lakh to thirty four lakh rupees. इसके बाद जो कॉलेज आता है वो है भारतीय विद्यापीठ पुणे, इसकी जो फीस है वो भी है आपकी nearly twenty six lakh to thirty three lakh rupees, depending upon ये किसमें आ रही है। ये तो मैं आपको एक टॉप टेन लिस्ट बता रहा हूँ जो कि गवर्नमेंट के थ्रू या फिर जो डेंटल हैं, डिफरेंट टेंपल जो डेंटल के देते हैं लोग कि हाँ ये ऐसा कॉलेज है वो वैसा कॉलेज है, इसके लिस्ट के अकॉर्डिंग टू मैंने बात की है। इनमें से कोई इसने भी मुझे स्पॉन्सर नहीं किया है। अब बात करते हैं स्टेट वाइज कि हाँ अब हमारे रैंक हैं, बहुत ख़राब रैंक है, हमारा रैंक टेन थाउजेंड है, नाइन थाउजेंड है, और हम चाह रहे हैं कि हम B D S M D S कर लें, पैसे भी हैं, we are ready to go for private college, but फिर अगर ये सब कॉलेजेस नहीं मिल रहे हैं तो फिर क्यों कहीं और जाना है दूसरे स्टेट में, हम खुद के स्टेट से क्यों नहीं कर लें। तो मैं स्टेट वाइज बात करूँगा आपसे। तो थोड़ा सा ये वीडियो लंबा हो जाएगा आज, बट आपको सारा कुछ मैं हम्म, तो अब हम बात करते हैं स्टेट वाइज। अगर हम स्टेट वाइज की बात करें तो सबसे पहले स्टार्ट करता हूँ मैं अपने शहर से, दिल्ली। अगर आप दिल्ली से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पर सिर्फ तीन ही कॉलेज हैं। एक है faculty of dentistry Jamia Millia Islamia, जहाँ से मैं हूँ। सेकंड है मौलाना आज़ाद डेंटल कॉलेज, और थर्ड है ई एस I C Rohini. तो दिल्ली में कोई भी प्राइवेट कॉलेज नहीं है, आपके पास सिर्फ ऑप्शन बचता है वो गवर्नमेंट कॉलेज का बचता है। और एम डी एस में दो तीन कॉलेज और ऐड हो जाते हैं यहाँ पे, जैसे आप लेडी हार्डी ऐड हो जाता है for M D S, O S से अगर एम डी एस करना चाहते हैं उनके पास ब्रांचेस है, मेडिकल कॉलेज है, बट ओ एस का उनके पास ब्रांच है, तो वहाँ से आप कर सकते हैं, एक ही एडिशन हो जाता है एम डी एस में। और university, medical college of university जो है दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर जो आती है you C M S, उसमें भी आपके ओ एस के ब्रांच मिल जाते हैं आपको। तो पांच कॉलेज हैं, वो पांचों के पांचों गवर्नमेंट कॉलेज हैं। तो हम किसी भी कंडीशन, लेकिन हाँ दिल्ली वालों के लिए फ़ायदा ये है कि आपके आसपास बहुत सारे कॉलेज हैं, जैसे उत्तर प्रदेश में बहुत सारे कॉलेज होंगे। अब बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश की। मैं उत्तर प्रदेश में टोटल 26 कॉलेजेस हैं जो एम डी एस कराती है आपको, और लगभग लगभग आपके होम टाउन से नियरेस्ट नियरेस्ट आपको सारे कॉलेज मिल जाएंगे, चाहे यूपी में किसी भी क्षेत्र में रहते हो उससे कोई मैटर नहीं करेगा आपको। जैसे फॉर एग्जांपल लखनऊ के आसपास अगर आप रहते हैं तो आपके पास सरस्वती डेंटल कॉलेज है, अच्छा कॉलेज है ये। आप दिल्ली के आसपास हैं तो I T S greater Noida है आपके पास, बांके बिहारी डेंटल कॉलेज है, इंद्रप्रस्थ है साहिबाबाद वाला, फिर सुभारती मेरठ, इसका ओएस बहुत अच्छा है, इसमें आप जा सकते हैं। फिर सबका तो लेना इतना इजी नहीं होगा हर एक 26 कॉलेज का नाम ले पाना। फिर इंस्टीट्यूट ऑफ डेंटल साइंसेस है बरेली में, वहाँ भी आप जा सकते हैं। केडियर लखनऊ में है, वो भी अच्छा है। जिम दिव्य ज्योति है गाजियाबाद में, वहाँ भी आप जा सकते हैं। और यहाँ पर तीन कॉलेज हैं जो कि गवर्नमेंट कॉलेज है, एक तो के जी एम यू है और एक बी एच यू है और तीसरा ए एम यू है। इन तीनों में फैकल्टी ऑफ डेंटिस्ट्री जो है तो वो गवर्नमेंट कॉलेज है और बहुत अच्छे कॉलेजेस हैं ये। अब मैं बात करता हूँ कि अगर हम दिल्ली के आसपास की लोगों के लिए ही बात कर लें तो मानव रचना है फरीदाबाद में, ऐसे तो हरियाणा में आता है बट ये एन सी आर के अंदर आता है तो you can go there. Sudha Rastogi है, I T C है और शारदा यूनिवर्सिटी है। शारदा यूनिवर्सिटी अच्छा यूनिवर्सिटी है। हम्म। जम्मू कश्मीर से अगर आप बिलोंग कर रहे हैं तो you have no choice, आपके पास दो कॉलेज गवर्नमेंट कॉलेज है, एक ही प्राइवेट है, वो है इंस्टीट्यूट ऑफ डेंटल साइंस और वो जम्मू में है। अगर आप झारखंड से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पर आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ दो कॉलेज, एक तो विंध्याचल डेंटल कॉलेज है और एक है आपका हजारीबाग डेंटल कॉलेज जो प्राइवेट कॉलेज है, और अगर आप चाहते हैं कि आपको वहीं से करना है तो आप कर सकते हैं। हिमाचल प्रदेश की बात करें तो हिमाचल प्रदेश में आपके पास ऑप्शंस बहुत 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 ज़्यादा तो नहीं है, लेकिन ठीक है, आप हिमाचल डेंटल कॉलेज से कर लीजिए, अच्छा कॉलेज है वो, या फिर एम एन डी ए भी डेंटल कॉलेज है, वहाँ से भी आप जा सकते हैं करने के लिए। बात करते हैं हरियाणा की, तो हरियाणा में जो है G G T D hospital and research institute Gurgaon, ये अच्छा है, मतलब आई और इसलिए अच्छा मैं बोल रहा हूँ क्योंकि उनके पास अपना मेडिकल कॉलेज भी है, तो थोड़ा सा उसमें आप अगर कुछ मेडिकल टाइप का ब्रांच ले, जैसे ओ एस ले रहे हैं तो आपके लिए थोड़ा हेल्पफुल हो जाता है वो। उसके बाद यहाँ पे सिर्फ एक ही कॉलेज है, वो है पी जी आई रोहतक जो गवर्नमेंट कॉलेज है। फिर P D M dental college है, सुधा रस्तोगी है, देवीलाल डेंटल कॉलेज है, यमुना डेंटल कॉलेज है यमुनानगर में। ये सारे कॉलेज जो है ये ठीक ठाक कॉलेज है। मैं किसी को ना अच्छा कह रहा हूँ ना बुरा कह रहा हूँ, मैं ये बता रहा हूँ कि आपके शहर के आसपास कौन सा प्राइवेट कॉलेज है। अगर आप गुजरात की बात करें तो गुजरात में तो तीन गवर्नमेंट कॉलेज हैं सबसे पहले, उसके बाद फिर जो हैं वो सारे के सारे प्राइवेट कॉलेज हैं। अगर आप गुजरात से बिलोंग करते हैं तो अहमदाबाद डेंटल कॉलेज में आप जा सकते हैं, अच्छा कॉलेज है ठीक ठाक। Goenka research institute of dental sciences भी अच्छा कॉलेज है। ऐसा मत सोचिएगा जिसका कॉलेज का नाम मैं नहीं ले रहा हूँ वो अच्छा नहीं है, बस मैं सबका नाम नहीं ले पाऊंगा, आप इसमें जा सकते हैं। इन सब की जो फी स्ट्रक्चर है ये तो मैं बताना ही भूल गया आपको। जैसे अगर यूपी की बात करें तो यूपी में जो फी स्ट्रक्चर है वो टेन लाख से स्टार्ट होती है और ट्वेंटी फाइव लाख तक जाते जाते सब कुछ फिनिश हो जाता है, ठीक है। अगर आप गुजरात की बात करेंगे प्राइवेट कॉलेज की तो आपकी नियरली जो फी स्ट्रक्चर होगी वो ट्वेल्व लाख, ये जो मैं कह रहा हूँ ट्वेल्व पर ईयर की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, कंप्लीट एमडीएस तीन साल की बात कर रहा हूँ। बारह लाख से शुरू होती है और बीस लाख पे खत्म हो जाती है। झारखंड की बात करेंगे आप तो झारखंड में जितने भी डेंटल कॉलेज हैं वहां पर आपकी जो फीसेस हैं वो लगभग पंद्रह लाख से स्टार्ट होती है और बाईस लाख पे फिनिश हो जाती है।
बात करते हैं कर्नाटका की, तो कर्नाटका में ऑलरेडी बहुत सारे अच्छे अच्छे कॉलेज हैं। बेंगलोर में बहुत बहुत अच्छे से इसमें एक बहुत ही अच्छा कॉलेज मुझे लगता है वो है A B Shetty. A B Shetty college बहुत अच्छा है, बट इसकी फ़ीस फिर बहुत हाई है। इसकी फ़ीस आपको twenty lakh to thirty three lakh तक जाती है एम डी एस में। मणिपाल की बात मैं कर चुका हूँ। श्री अरविंदो डेंटल कॉलेज भी इसका बहुत अच्छा है, के वी जी डेंटल कॉलेज अच्छा है। और अगर आप कर्नाटका से करना चाह रहे हैं, यहाँ पे थोड़ी सी फीस वेरिएशंस है, फीस थोड़ी ज़्यादा होगी अच्छे ब्रांचेस की, बट आपको क्वालिटी एजुकेशन यहाँ भी मिलेगा। और अब बात करते हैं केरला की। केरला आपको मैं बता दूं कि इंडिया में सिर्फ एक ऐसा स्टेट केरला है जिसके पास की पांच गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज है। सिंगल स्टेट है वो जिसके पास पांच गवर्नमेंट डेंटल कॉलेजेस हैं, और कोई भी स्टेट ऐसा नहीं है जहां पर पांच गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज हो। मैक्सिमम स्टेट में तो एक एक कॉलेज है जो गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज में से आते हैं। तो अगर आप केरला से करना चाह रहे हैं तो मैं केरला सिर्फ उन्हीं को सजेस्ट करूंगा जो साउथ इंडियन है, क्योंकि अगर आप नॉर्थ इंडिया से बिलोंग करते हैं और केरला जाकर के अगर आप एमडीएस कर रहे हैं, government college the different thing. Government college में आपको स्टाइपेंड मिलती है, आप एक कंपटीशन पास करके जा रहे हैं, आपको वही एक ऑप्शन मिल रहा है, please go do it. But अगर प्राइवेट कॉलेज में जा रहे हैं करने के लिए तो आप कहीं से भी कर सकते थे प्राइवेट कॉलेज में, देन डोंट गो, क्योंकि आपको लैंग्वेज प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा फेस करना होगा और आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। तो अगर आप केरला जा रहे हैं किसी कॉलेज में, प्राइवेट कॉलेज में, तो उससे बेटर है कि आप बेंगलोर शिफ्ट कीजिए, आप दिल्ली शिफ्ट कीजिए, आप यूपी शिफ्ट कीजिए, आप चंडीगढ़ शिफ्ट कीजिए, पंजाब चले जाइए, Ludhiana, CMC, these are the good colleges. यहाँ पर प्रॉब्लम ये नहीं होती है, मैं ये नहीं कहूँ केरला कॉलेज खराब है, प्रॉब्लम ये, और सेम थिंग मैं केरला वालों के लिए बोलूंगा, अगर आप साउथ इंडियन ने कंप्लीटली अपने बीडीएस केरला से किया तो आप दिल्ली से आकर के प्राइवेट कॉलेज से या फिर यूपी के प्राइवेट कॉलेज से आप आके एमडीएस ना करें, क्योंकि आपको लैंग्वेज बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगा, कल्चर डिफरेंस, बहुत सारी चीज़ें, आपको सेटलमेंट होने में आपको एक साल लग जाएगा और तब तक आपका एक साल निकल चुका होगा एमडीएस का। अब बात कर लेते हैं राजस्थान की। तो राजस्थान में जो प्राइवेट कॉलेज में जिसका थोड़ा सा रुतबा है, नाम है, अच्छा है, वो है आपका महात्मा गांधी डेंटल कॉलेज जयपुर। ये सच में अच्छा कॉलेज है। इसके साथ इसका खुद का एमबीबीएस कॉलेज भी है जो साथ ही साथ चलता है, तो ओएस वाले के लिए फिर ये बहुत हेल्पफुल हो जाता है ये कॉलेज। फिर आप बात करेंगे तो जयपुर में nearly five to six colleges हैं। निम्स है, एकलव्य डेंटल कॉलेज है, डेंटल विंग है सवाई मान सिंह, मतलब उसका फिर आपका जोधपुर डेंटल कॉलेज है, आपका पैसिफिक डेंटल कॉलेज है, राजस्थान डेंटल कॉलेज है, पैसिफिक है, ये सारे कॉलेजेस हैं। बट राजस्थान में फिर आपकी फीस कम हो जाती है। कहने को वो आपको बोलेंगे कि हाँ हमारी फीस जो है ten lakh rupees per year है, बट जब आप उनके ऑफिस जाएंगे, उनसे बैठेंगे, उनसे बात करेंगे, तो वो रेंजेबल हो जाता है आपके रेंज में। मतलब आपको ten lakh to twenty two lakh, इससे ज़्यादा किसी भी कॉलेज की फीस नहीं है। अगर आप किसी में भी चले जाइए, आपको इससे ज़्यादा नहीं, आपको मैक्सिमम ट्वेंटी फाइव लाख। अगर आप महात्मा गांधी की बात कर रहे हैं ओएस की, तो आपको ट्वेंटी फाइव लाख से ज़्यादा पे नहीं करना होगा for three year with hostel. तो यहाँ पर फिर आपके पास ऑप्शंस बहुत सारे अच्छे अच्छे ऑप्शंस मिल जाते हैं आपको। उड़ीसा की बात करें तो उड़ीसा में मैक्सिमम कटक और भुवनेश्वर में ही कॉलेज है। सारे कॉलेजेस अच्छे हैं इसमें से, प्राइवेट में से कलिंगा है, उसके बाद आपका Cuttack institute of dental research है, Gandhi dental college Bhubaneswar, hitech dental college, Bhubaneswar institute of dental sciences, ठीक है, Lord Jagannath dental college, Orissa dental college, ये सब भुवनेश्वर में ही आपको मिलेंगे। भुवनेश्वर में ही सारे कॉलेजेस हैं इनके। और यहाँ भी फी रेंज जो है आपका twelve lakh to twenty four lakh होता है, इससे ज़्यादा नहीं जाता है। तो यहाँ से भी आप कर सकते हैं अगर आप उड़ीसा से बिलोंग करते हैं तो। आ, तो ये तो थी लिस्ट। अगर आप बिहार से बिलोंग करते हैं तो उसमें एक ही कॉलेज मैं बोलूँगा, वो है गौतम बुद्धा, जो थोड़ा सा नेम फेम या जो भी आपके लिए थोड़ा अच्छा कॉलेज है वो। और वहाँ भी आपकी जो फीस है वो ट्वेंटी फाइव लाख से ज़्यादा नहीं जाती है। थोड़ा महंगा इसलिए हो जाता है क्योंकि वो सिंगल कॉलेज है, प्राइवेट कॉलेज बिहार में। तो ये सारे कॉलेजेस हैं जहाँ पर आप जाके कर सकते हैं। आंध्र प्रदेश भी आप जा सकते हैं, विशाखापट्टनम में Gitam institute of dental sciences है, वो भी अच्छा कॉलेज है। थोड़ा वीडियो लंबा हो गया, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा क्योंकि सारे स्टेट वाइज जाना था। तो अगर आपकी प्रायोरिटी, आपके पास पैसे कम है, तो फर्स्ट पे रखिए आप यूपी को। यूपी में आपको कॉलेजेस मिल जाएंगे, टेन लाख के रेंज से स्टार्ट हो जाती है, fifteen lakh, sixteen lakh, seventeen lakh, twenty lakh, twenty two lakh तक में आपको बहुत अच्छा कॉलेज मिल जाएगा। अगर आपके रैंक बहुत अच्छे हैं तो टॉप टेन में जाइए, जो मैंने स्टार्टिंग में बताया आपको, उसकी फीस थोड़ी हाई होगी बट ठीक है। अगर आपका रैंक खराब है और पैसे आपके पास हैं मॉडरेट अमाउंट में, तो आप सेकंड पे कर्नाटका को रख सकते हैं। कर्नाटका में आपको जो भी कॉलेजेस मिलेंगे वो आपको थोड़ा अच्छे मिलेंगे, अपग्रेडेड मिलेंगे और थोड़ा महंगा हो जाएगा। वहाँ पर आपका जो फीस होगा, जैसे यूपी में मैंने कहा टेन लाख से स्टार्ट हो जाएगा आपका पूरा MDS course, तो वहाँ पे आपको फिफ्टीन टू सिक्सटीन लाख में स्टार्ट होगा और end up to thirty five, thirty six, thirty seven ऐसे होगा, बट आपको वहाँ पे अच्छे कॉलेजेस के ऑप्शंस मिल जाते हैं। और अगर आप मीड रेंज में हैं, ना आपको बहुत नीचे जाना है ना बहुत ऊपर जाना है, then go for Maharashtra. Maharashtra में आपको अच्छे अच्छे कॉलेज मिल जाएंगे फिफ्टीन टू ट्वेंटी फोर के रेंज में, बहुत सारे कॉलेज मिल जाएंगे जो बहुत अच्छे अच्छे कॉलेजेस हैं। आप अगर मध्य प्रदेश जाएंगे तो वहाँ भी फिर यूपी ऐसा ही है, आपको ten lakh to twenty four lakh के बीच में सारे कॉलेज आ जाएंगे और आप बिल्कुल आसानी से जा सकते हैं वहाँ पे। और रैंक की बहुत ज़्यादा मारामारी नहीं होती है प्राइवेट कॉलेज में। आप ये मत सोचिएगा कि आपका रैंक सेवन थाउजेंड है तो आपको कौन सा कॉलेज मिलेगा। सेवन थाउजेंड आपको कोई भी प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा, मतलब टॉप टेन की बात अगर हम छोड़ रहे हैं तो आपको मिल जाता है।
तो टेन थाउज़ेंड पे भी मिल जाएगा, ट्वेल्व थाउज़ेंड रैंक होगी आपकी तो भी निराश ना हो, अगर आपको लेना है तो आप ले सकते हैं। फिफ्टीन थाउज़ेंड रैंक होगी तब भी मिल जाएगा। बस आप क्वालिफाई होने चाहिए, क्योंकि आई थिंक क्वालिफाइंग ही होता है सिर्फ प्राइवेट कॉलेज का रूल कि आप अगर क्वालिफाई हैं तो आपको वो ले लेगा। सीएमसी लुधियाना के लिए ज़रूर ट्राई कीजिएगा, जिनका भी रैंक 500 थाउजेंड के बीच में, क्योंकि वो बहुत अच्छा कॉलेज है और फीस भी उसकी बहुत कम है in comparison to private colleges. जो क्वालिटी प्रोवाइड करता है उसके अकॉर्डिंग टू उसकी फीस बहुत कम है। और फिर अगर आप साउथ से हैं तो प्लीज़ साउथ में रहने का कोशिश करें, नॉर्थ में तो नॉर्थ, अगर आप प्राइवेट कॉलेज ले रहे हैं तो, क्योंकि आपको सेम लेवल का प्राइवेट कॉलेज इधर भी मिल जाएगा, ऐसा नहीं कि नहीं मिलेगा आपको, कुछ ना कुछ सिमिलरिटी आपको मिल जाएगी। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। और आपका कोई भी क्वेश्चन हो इससे रिलेटेड कि आपका रैंक पर्टिकुलरली इस रेंज में आ रहा है, आपका अमाउंट ये है, आप ये ब्रांच लेना चाहते हैं, तो please message me, follow me on Instagram. Instagram पे आप मुझे फॉलो कीजिए Bhaskar bhardwaj को। और आप अपने क्वेश्चंस मुझे सेंड कीजिए कि हाँ आपका ये रैंक है, आपकी ये, आपका ये चॉइस का ब्रांच आप लेना चाहते हैं और आप इतना ही अमाउंट खर्च कर सकते हैं अपने एमडीएस की पढ़ाई पे। तो मैं आपको सजेस्ट कर सकता हूँ, मैं ये नहीं कहूँगा कि आप वही कॉलेज आप सेलेक्ट कीजिए, बट मैं आपको एक रेंज दे सकता हूँ कि हाँ ये पांच कॉलेज है जो आपके रिक्वायरमेंट को फुलफिल करता है, तो मे बी वो आपके लिए हेल्पफुल हो जाए। Thank you so much कि आपने इतना टाइम दिया मुझे, इतने आराम से मुझे सुने। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you.